हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है हमारे official channel my Technical Support में। आइए शुरू करते हैं। Battleground Mobile India को जल्द ही भारत में लॉन्च किए जाने की उम्मीद है। PUBG मोबाइल की तुलना में बैटल रॉयल गेम एक अलग नाम के साथ आता है। हालांकि दोनों के बीच कई समानताएं हैं। गेम को फिर से लॉन्च करने की खबर ने कुछ आलोचकों के बीच हंगामा खड़ा कर दिया है, जो मानते हैं कि यह गेम PUBG मोबाइल का सिर्फ एक रीब्रांडेड वर्जन है।
Oh my God!
हाल ही में एक आलोचक डॉक्टर गौरव त्यागी, जो जेएनयू में सहायक प्रोफेसर हैं, द्वारा दायर एक आरटीआई में इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय एमईआईटीवाई और गृह मंत्रालय एमएचए से प्रतिक्रिया मिली। मंत्रालय ने स्पष्ट किया कि वह खेल को भारत में लॉन्च होने से नहीं रोक सकता। हालांकि यह सूचना प्रौद्योगिकी अधिनियम 2000 की धारा उनहत्तर ए के प्रावधानों के तहत शुरू होने के बाद खेल पर प्रतिबंध लगा सकता है।
इसीलिए समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो?
आरटीआई के जवाब में IT मंत्रालय ने कहा, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय की भारत में PUBG या किसी कंपनी मोबाइल ऐप के प्रवेश के लिए कोई अनुमति देने में कोई भूमिका नहीं है। इस गेम को भारत में क्राफ्टन द्वारा लॉन्च किया जा रहा है। Battleground Mobile India के लिए प्री रजिस्ट्रेशन 18 मई से खुला है। गेम के इस हफ्ते की शुरुआत में लॉन्च होने की उम्मीद है। हालांकि अभी तक कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। क्राफ्टन के हालिया पोस्ट बताते हैं कि गेम 18 जून को लॉन्च होगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाइए।